तो दोस्तों, Vicky Kaushal और Tripti Dimri की नई फिल्म का हुआ अनाउंसमेंट। तो यदि आप भी हैं एक्साइटेड Tripti Dimri और Vicky Kaushal की नई फिल्म की इस अपडेट को जानने के लिए तो वीडियो के एंड तक बने रहें। और चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
जी हाँ दोस्तों, रणबीर कपूर की फिल्म एनिमल की सफलता के बाद Tripti Dimri की लॉटरी सी लग गई है, उन्हें बड़े बैनर की फिल्म जो ऑफर हो रही है।
क्योंकि जी
जी हाँ दोस्तों, अभी हाल ही में उन्होंने कार्तिक आर्यन के साथ भूल भुलैया थ्री में एंट्री की अनाउंसमेंट की और अब उनकी नई फिल्म Bad Newz को लेकर भी एक बड़ी डिटेल सामने आ चुकी है।
बता दें
दोस्तों, इस फिल्म में Tripti Dimri Vicky Kaushal के साथ स्क्रीन शेयर करते हुए नजर आएंगी।
वहीं
इस फिल्म में इन दोनों के अलावा Ammy Virk भी लीड रोल में देखने को मिलेंगे।
बता दें
दोस्तों कि Tripti Dimri ने अपने इंस्टाग्राम पर Bad Newz के कई सारे पोस्टर को शेयर किया है।
दोस्तों इस
पोस्टर को देख साफ पता चलता है कि विकी और एमी में तृप्ति के लिए ठनाठनी है।
बता दें
दोस्तों कि पिछले साल Vicky Kaushal और Tripti Dimri की शूटिंग की कुछ फोटो सेट से वायरल हुई थी।
जी हाँ
दोस्तों, ये फिल्म फिल्म मेकर करण जौहर के प्रोडक्शन हाउस के बैनर तले बनाया गया है इस फिल्म का शानदार direction famous web series fame director Anand Tiwari करने वाले हैं।
और बंदिश क्योंकि
इससे पहले भी धर्मा प्रोडक्शन ने गुड न्यूज बनाई थी, जिसका डायरेक्शन राज मेहता ने किया था।
और
फिल्म में अक्षय कुमार के साथ करीना कपूर, दिलजीत दोसांझ और कियारा आडवाणी लीड रोल में देखने को मिले थे।
और
एक बार फिर एनिमल एक्ट्रेस Tripti Dimri Vicky Kaushal के साथ देखने को मिलने वाली हैं।
बता दें
दोस्तों कि Tripti Dimri इस फिल्म के अलावा कार्तिक आर्यन के साथ भूल भुलैया थ्री में भी हैं, शूटिंग अभी चल रही है।
जिसकी वहीं
Vicky Kaushal को पिछली बार सैम बहादुर में देखा गया था, अब वो फिल्म छावा में नजर आएंगे, जिसमें रश्मिका मंदाना लीड रोल में देखने को मिलेंगी।
और फिलहाल।
दोस्तों, आप सब कितने एक्साइटेड हैं Vicky Kaushal और Tripti Dimri को एक साथ देखने के लिए कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।